अब ये it cell क्या होती है थोड़ा सा ऐसे समझ लीजिए। आजकल आप में से बहुत सारे लोगों ने इलेक्शंस में कांग्रेस का, बीजेपी का, समाजवादी पार्टी का, आम आदमी पार्टी का चुनाव प्रचार सोशल मीडिया पर होते हुए देखा होगा। आप कहेंगे सर सोशल मीडिया पर मतलब? सोशल मीडिया पर मतलब सरकार की उपलब्धियों को गिनाने के लिए कोई ना कोई मैसेज आपके पास आता होगा। ये तो ऑफिशियल तरीके से आता है। समटाइम्स कुछ अनऑफिशियल तरीके से भी विज्ञापन आते हैं, और वो कैसे आते हैं? आप लोग देखते होंगे कि आपके पास व्हाट्सएप पर बहुत ही ज्ञानवर्धक नॉलेज आता है। ज्ञानवर्धक नॉलेज कैसे आता है कि देखिए प्रधानमंत्री जी ने इतने समय में यह सब कर दिया है, प्रधानमंत्री जी महान हैं, दुनिया के अंदर टॉप नेता के रूप में इनको चुना गया है। इस प्रकार से आपने मैसेज पढ़ा, आप एकदम खुश हो गए कि वाह क्या बात है। ये मैसेज भेजने के पीछे भी जो टीम जिम्मेदार होती है ना, वो भी it cell होती है, लेकिन वो अननोन नंबर से आपके मोबाइल पर इतने सारे मैसेजेस फॉरवर्ड कर देती है कि बस अब आप ही लोग उनको आगे की तरफ फॉरवर्ड करने निकल पड़ते हैं। अच्छा, केवल ये बीजेपी में होता है क्या? हर पार्टी के अंदर यही हाल है। ऐसे ही कांग्रेस में आप क्या देखते हैं कि राहुल गांधी जी खेत में जाते हैं, धान का फसल रोपते हैं और तस्वीरें मीडिया पर वायरल हो जाती हैं। राहुल गांधी जी आते हैं, ट्रक के ड्राइवर के साथ बैठते हैं, सोशल मीडिया पर फोटो वायरल हो जाती हैं। यार आप और हम हर दिन घर से बाहर निकलते हैं, हमारी तो कोई फोटो बाहर नहीं आती यार। आप और हम तो खूब चाहते हैं कि हम भी नेशनल मीडिया की सुर्खी बन जाएं। ऐसा क्यों नहीं होता भाई? क्योंकि इसके पीछे एक प्रॉपर तरीके की मशीनरी लगी होती है और हजारों की संख्या में भीड़ लगी होती है। अकेले मध्य प्रदेश में एक बयान दिखाएंगे आपको हम, मध्य प्रदेश का मसला आएगा इसमें, जिसमें मध्य प्रदेश का it cell का जो हेड है वो खुद कह रहा है कि दस हजार कर्मचारी तो उसके साथ काम कर रहे हैं। अब आप इससे अंदाजा लगाइए कि कितनी बड़ी टीम होती है, इससे आप सोचकर देखिए, हैं। यानी कि कोई भी चीज आप ये कर रहे हैं तुरंत फटाफट बस वायरल हो जा रही है, रील बन जा रही है, डल जा रही है। भाई मैं तो तलाशते हुए रह जाता हूं कि मुझे कोई एडिटर मिल जाए मेरे काम के लिए, तो ताकि मेरे वीडियोस एडिट करने के लिए आ जाए। आप सोचकर देखिए कि सोशल मीडिया पर राजनीतिक पार्टियों के वीडियो पीछे की तरफ ऑडियो सॉन्ग लग रहे हैं, गाने बज रहे हैं, धरती का वीर पुरुष नेता को दर्शाया जा रहा है। फिर कोई सा भी नेता हो, चाहे केजरीवाल जी हो, चाहे मोदी जी हो, चाहे राहुल गांधी जी हो, भाई इन सबको करने में दिमाग तो लगेगा ना, मशीनें अचानक थोड़ी कर देंगी। और किसी को जब तक कोई लाभ नहीं होगा वो कुछ नहीं करेगा। तो it cell social media पर समझिए कि समर्थकों की एक बड़ी फौज है जिसको तनख्वाह भी मिलती है। आप इस तरह से समझ कर चलिए तो ये बड़ी चीज होती है। आप कई बार क्या देखते हैं ना, किसी को ट्रोल कराया जा रहा है, आपको खुद को ही नहीं पता यार ट्रोल कैसे कराते हैं। आप में से अधिकांश लोग तो ये नहीं जानते कि ट्विटर पर मैं किस नाम से हूं, या फिर अधिकांश लोग तो ये नहीं जानते कि ट्वीट को ट्रोल कैसे कराया जाता है, ट्रेंड कैसे कराया जाता है। तो ये ट्रेंड एक संगठित टीम होती है जो कराती है कि हाँ भाई ये खिलाफ मुद्दा उठाना है तो लोग कर दो ट्वीट, खट से ट्विटर ट्रेंड पे आ गया, लोग चर्चा करने लग गए, ठीक है ना। तो ये बड़ा ही संगठित कार्य है जो होता है।
it cell बहुत पावरफुल चीज होती है। कल को किसी व्यक्ति को बदनाम करना हो, किसी के पीछे टीम खड़ी करनी हो, किसी को हीरो बनाना हो, तो बड़ी सेल it cell चलती है। आप में से बहुत सारे लोग देखते हैं ना, आजकल कोचिंग वाले भी इस प्रकार की सेल चलाने लगे हैं। अपने पीछे हजारों लोगों के छोटे छोटे शॉर्ट वीडियो, कई डीपी पर कई टीचरों के शॉर्ट वीडियो चल रहे हैं, और ये सब क्या है? ये सब ये पीछे लगी हुई it cell है। कभी और समझदार होइएगा तो समझिएगा।